एंटी बायोटिक्स यानी प्रति जैविक वे दवाएं हैं जो वैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रिमनों को रोकने और उनका इलाज करने के लिए उपियोग की जाती हैं ये दवाएं हमारे शरीर में मौजूद हानिकारक वेक्टेरिया को मारने या उनकी व्रिद्धी को रोकने का काम करती है एंटी बायोटिक्स का विकास चिकित्सा के शेत्र में एक महतवपून मील का पत्थर साबित हुआ है जिसने कई जानलेवा बिमारियों को नियंतरित करने में मदद की है एंटी बायोटिक्स का इतिहास एंटी बायोटिक्स की कहानी की शुरुवात 1928 में हुई जब ब्रिटिश वेग्यानिक अलेक्जेंजर फ्लेमिंग ने पेनिसिलीन की खोश की या पहला प्राकिर्तिक एंटी बायोटिक्स था जिसने चिकित्सा श्वेत्र में क्रांग दिला दी इसकी बाद कई अन्य एंटी बायोटिक्स की खोज हुई जैसे स्ट्रेप्टोमाईसीन, टिट्रसाइक्लीन और एरिथ्रोमाईसीन जिन्होंने विवन वैक्टेरियल संक्रमनों के इलाज में एहम भूमिका निभाई एंटी बायोटिक्स का कारी करने का तरीका एंटी बायोटिक्स का कारी करने का तरीका अलग-अलग होता है कुछ एंटिबायोटिक्स वेक्टेरिया की कोशिका दिवार को नस्ट करके उन्हें मारते हैं जैसे पिनिसलीन, कुछ अन्न, जैसे टिटरासाइक्लीन वेक्टेरिया के प्रोटीन संशलेशन को रोकते हैं जिससे उनकी वृध्धी रुख जाती है इसके अलावा कुछ एंटिबायोटिक्स वेक्टेरिया के डिने या आर एने संशलेशन को बाधित करके भी काम करते हैं एंटिबायोटिक्स प्रतिरोध के प्रभाव एंटिबायोटिक्स प्रतिरोध एक गंभीर समस्या बन चुकी है इसके कारण कई समान इस संक्रमन जो पहले आसानी से ठीक हो जाते थे अब जान लिवा हो सकते हैं एंटिबायोटिक प्रतिरोद के कारण इलाज महंगा और लंबा हो जाता है और मरीजों की मृत्यूदर भी बढ़ सकती है इसका असर केवल मरीजों तक ही सिमित नहीं है बलकि इसका प्रभाव संपुन स्वास्ति प्रनाली पर पढ़ता है एंटिबायोटिक उप्योग के सही तडिके एंटिबायोटिक्स प्रतिरोट से निपटने के लिए एंटिबायोटिक्स का सही और जिम्मेदाराना उपयोग बहुत जरूरी है डॉक्टर की सलाह के बिना एंटिबायोटिक्स का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलावा जब डॉक्टर एंटी बायोटिक्स का कोर्स लिखते हैं तो उसे पूरा करना भी ज़रूरी है